केजरीवाल जी का है इंडिया नंबर वन। यूरोप के एक देश के एयरपोर्ट पर भगवंत मान जी भी यही कह रहे थे, नंबर वन बनाएंगे, तो एयरपोर्ट वाले बोले आपका तरीका और आपकी हालत गलत है नंबर वन बनाने की। तो ये खबरें आई हैं कि उनको फ्लाइट में चढ़ने नहीं दिया। तो जर्मनी में मेरे एनआरआई फैन रहते हैं, तो दो मिले, एक बुजुर्ग एक नया लड़का, तो दोनों ने वहां का सब कुछ बताया। तो पहले बुजुर्ग बोला हमने क्या हुआ, अरे बोले इतनी ज्यादा खुमारी चढ़ी, आप संभलो घड़ी दो घड़ी।
देखिए मैं कहता हूँ केजरीवाल साहब को बोलिए, अगर कभी-कभी ऐसा होता है मीडिया ना बुलाया करे, पहले मीडिया को लेट बुलाया करें, वहां पता है उनको कि मोदी जी जिंदाबाद के नारे लगने वाले हैं, अपनी डेस्टिनेशन पे ऑटो पे जब बैठ जाएंगे उसके बाद बोलिए अपने कार्यकर्ताओं को दिल्ली से जो लेकर के जाते हैं कि अब मेरी जिंदाबाद के भी नारे लगाइए। लेकिन आपने ये बात उठा के शायद किशोर, किशोर जी केजरीवाल साहब का अपमान कर दिया, पर वक्ता को थोड़ा समझ के आना चाहिए था क्या बोल रहे हो।
किशोर जी, भारतीय जनता पार्टी की हालत तो इतनी पतली है गुजरात के अंदर कि भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ पता है, इनको तो केजरीवाल जी के रैली के जो हॉल बुक होते हैं उन्हें भी कैंसिल करवाना पड़ रहा है बेचारों को। हालत इनकी इतनी पतली हो चुकी है मीडिया डिबेट्स के अंदर गुजरात के अंदर, ताकि विजय आपके प्रवक्ता ना जाए, इसलिए ना इनकी हालत पतली है, इन्हें धमकाना पड़ रहा है मीडिया को, तो बहुत पतली हालत है गुजरात के अंदर भारतीय जनता पार्टी की।
वो, वो केजरीवाल साहब को पता है मेरे प्रवक्ता जाके मेरी पोल खोल देते हैं, इसीलिए वो अपने प्रवक्ताओं को गुजरात के टीवी पे नहीं भेज रहे, यहाँ पे आके ही बता दिया जी उनकी महफिल में मोदी जी जिंदाबाद के नारे लग गए।
चलो अब अब
किशोर जी दस, सिर्फ दस, चार, चार लाइन, चार
ऐसा है अभी
चार
लाइनें।
इनको पीएम के पद की पड़ी, आप संभलो घड़ी दो घड़ी। अब मैंने एक नए लड़के से पूछा, मैंने भाई साहब क्या हुआ था, मुझे कुछ कंफर्म खबर करो वास्तव में क्या था। तो बोला अरे कुछ नहीं, खाली पीली झंझट को मोल काहे लिया रे, खाली पीली झंझट को मोल काहे लिया रे, जनता ने पहले भी कैच तुम्हें किया रे। संसद में, गुरुद्वारे के बाहर, खाली पीली झंझट को मोल काहे लिया रे, जनता ने पहले भी कैच तुम्हें किया रे, झाड़ू लेके पब्लिक में शोर बहुत किया रे, बोलो बोलो नेताजी ने कौन सा रस पिया रे। ड्रामेबाजी कर ली बहुत, भाषणबाजी कर ली बहुत, खींचातानी कर ली बहुत, जर्मनी में हो गई है गंदी बात, गंदी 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 बात, गंदी बात। और फिर हमने कहा, जब हमने दोनों के गाने सुन लिए, फिर Gaurav Chauhan ने कहा कि खुद के नेता नहीं संभलते, किसी भ्रम में ना रहियो, पहले दिल्ली संभालो फिर गुजरात में जइयो, पहले दिल्ली संभालो फिर गुजरात में जइयो। अरे खुद के घर में सर जी पहले, अपनी झाड़ू लगवैयो, पहले दिल्ली संभालो फिर गुजरात में जाइयो। बहुत बहुत प्रणाम सर। अब बोलिए आप।
देखिए, पहली बात तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात इन्होंने कही है और किसी को भी इन फर्जी खबरों से, भ्रामक खबरों से बच के रहना चाहिए।
Thank you sir.
और ये फर्जी खबर थी, सभी चैनल ने चलाया, बाद में एयरलाइंस ने भी क्लियर किया कि वो खबर फर्जी थी। और उनकी छवि खराब करने के लिए एक प्रदेश के चुने हुए मुख्यमंत्री को अगर बदनाम करने के लिए इस पर प्रोपेगेंडा चलाएगा तो ये राज, ये लोकतंत्र में दुखद है।
पूर्व पूर्व मुख्यमंत्री ने भी ट्वीट किया।
नहीं, दुखद है ये, मैं बोल रहा हूँ जिन्होंने भी किया उन पर कार्रवाई होगी, लेकिन दुखद है ये, वो फर्जी खबर थी, उसका खंडन किया गया। दूसरी बात ये, इन्होंने कहा केजरीवाल जो मॉडल है, केजरीवाल मॉडल ये है कि दिल्ली का नाम न्यूयॉर्क टाइम्स के अखबारों में जाके छपता है, दिल्ली के एजुकेशन का नाम, दिल्ली के बच्चों का नाम, दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले गरीबों के बच्चे जब I S, I, I S में टॉप करते हैं, आई I T JEE में एडमिशन लेते हैं, ग्यारह सौ इकतालीस बच्चों ने अभी आई I T और जेई के अंदर एडमिशन लिया।
नहीं जी सही है। तुम तो फेक न्यूज़ दो ना।
अगर किसी स्टेट के अंदर ये एजुकेशन का मॉडल हो तो आप मुझे दिखा दीजिए पूरे देश भर में।